हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टो में एस्वे एजुकेशन फॉर्मिशन चैनल में आपका स्वागत है तो आज की क्लास में हम आज की टॉपिक हमारी आप देख सकते हैं प्याजे का सिध्धान्त और संग्यानात्मक विकास पर क्लास आज हम प्रवाइट कर रहे हैं 2024 के सारे जैसे यूपी टेट है, सीटेट, सूपर टेट, बीएड, विटीसी, एमेड मतलब हर चात्रों के लिए टॉपिक डिटेल सम क्लास देने वाले हैं यदि हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा हैं तो चलिए आज की टॉपिक हमारे जीन प्याजे की संग्यानात्मक विकास से रिलेटेट है एक बच्चे की जो है संग्यानात्मक विकास किस-किस इस्टेपों में होता है आज सारा डिटेल्स एक क्लास में एक वीडियो में यदि आप देख लेते हो तो आपको सारा कहीं और टॉपिक सर्च करने की जरूरत नहीं है चाहे यूपिटेट की टॉपिक हो, सीटेट की हो या तो मतलब किसी भी कमपुटेटिव एक्जाम की बात मैं कर रहे हूँ या तो यूजीसी नेट जयारब की आप तेयारी कर रहे हैं उससे रिलेटेट भी आपके फर्ष्ट पेपर पूछे जाते हैं एजुकेशन सिच्छा सास्त्र की भी टॉपिक इसमें मैच करती है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत जादे की वीडियेप नहीं है यहाँ पर 24 जनौरी 2024 की नई टॉपिक है यहाँ पर लेबल है बहुत ही सर्च रिसर्च सोथ की बाद वीडियो बनाई जाती है यहाँ पर देखेंगे प्रेश्ट में आपको पढ़ाएंगे हम की विकास जो डवलपमेंट के स्टेफ है और प्याजे के सिंधाद है ठीक है इसकी सुरुवात हुई कैसे पालन पोसर शांस्त्री सला और सुक्ष्म आकलन के बारे में भी हम बताने वाले हैं लगातार बने रहे है चाभी छीनना इस्टेफ याँ से सुरू हो जाता है आपको हम बताएंगे देखिए यहाँ पर के आए कि जीन प्याजे बच्पन से वैस्क की ओर बढ़ने पर होने वाले संग्यानात्मक विकास में परिवर्तनों के संबंद में अपने सिधानतों के लिए प्रसिद्ध है असंग्यानात्मक विकास जन्मजात छमताओं प्रकृति और परियावरणी प्रभावं पोशड के बीच में परस्पर क्रिया से उत्पन्य होता है बच्चे चार अलग-अलग चरडों के माध्यम से प्रगति करते हैं जिसे एक छोटा बालक है उसका जब जन्म होता है तो जन्म के बाद से उसके चार इस्टेप हो जाते हैं ठीक है उसी इस्टेप पे बालक का क्या होता है विकास होता है दिरे-दिरे क्या संग्यानात्मक शमताओं का और विश्व समझ का प्रतिनिधित्व करता है सेंस्रिम जो मोटर होता है चरण में जर्म से बच्चा जर्म से लेकर के दो वर्स तक बच्चे का विकास होता है प्री ओपरेशनल चरण में जो होता है दो वर्स से साथ वर्स का जब बच्चा होता है तो इसमें उसका विकास होता है सारे चरोडों को मैं पुरा डिटेल सुरूप से समझाने की कोशिस करूँगी क्लास बहुत इजी होगा फोस परिचालन चरण 7 से 11 वर्स का और पचारिक जो है परिचालन चरण 11 वर्स से जो है उससे अधिक होगा तो आगे चले बढ़ते हैं हम अपनी क्लास में एक बच्चे का संग्यानात्मक विकास केवल ज्यान प्राप्त करने के बारे में नहीं है बच्चे को जो है दुनिया का एक मांसिक मौडल विक्सित या निर्माण करना होता है जिसे इसकीमा करते हैं I hope कि इसकीमा से related question घुमाफुरा के हर exam में पूछे जाते हैं कि इसकीमा क्या है तो आप समझ जाएगे कि यहां पर हम इसकीमा के बारे में बता रहे हैं कि एक बच्चे का संग्यानात्मक विकास ठीक है केवल ग्यान प्राप्त करने के बारे में नहीं है बच्चे को दुनिया का एक मांसिक मॉडल विक्सित या निर्माण करना होता है एक खिलोने के माध्यम से उसे प्ले करके दिखाया जाता है ठीक है जिसे इसकीमा कहा जाता है प्याजे के मांसिक इसकीम के निर्माण में जो है आत्मसात और समायोजन के महत्व पर प्रकास डालते हुई संग्यान संग्यानात्मक विकास के आकार देने पर पर्यावरण के साथ सक्री अन्वेशन के भी बादचीत की भूनका पर जोर दिया जाता है अब इसको इंक्लिवड करके हम बताने की कोशिच करेंगे कि विकास के चरण विकास के चरण क्या है तो जीन प्याजे के संग्यानात्मक विकास के सिधान से पता चलता है कि बच्चे की बादिक विकास के चार चरण अलग अलग चरणों में गुजरते हैं जो बच्चों के चारों उनके विचारों की ओर इन चारों चरणों में बढ़ती हुई परिश्क प्रतेग बच्चा एक ही क्रम में चरडों से गुजरता है और लेकिन सभी एक ही दर पर नहीं होते हैं और बच्चे का बिकास जैविक परिपक्वताथ से और पर्यावरण के साथ बातचीत पर निर्भय करता है जैसे एक बच्चा है तो पहली तो टीचर उसकी मा होती है तो मा के बिहाइबियर और मा के बासचीत पर भी डिपेंट बच्चा का करता है और पिता पिजितना नहीं करता है ठीक उसी तरह से बिकास के प्रतेग चरडों में बच्चे की सोच और अन्य चरडों में गुड़ात पालिका एक चार्ट के माध्यम से हम बताते हैं बच्चे की जैसे अवस्था एज और लक्ष के हिसाब से हम समझेंगे और यही किश्चन उठाये जाते हैं पेपर में यहां पे देखेंगे पूछा जाएगा कि जो ग्यानिंद्रियों का अवस्था विकास होता है किस एज में ठीक है तो जैन्म से लेकर के 18-24 महीने के वीतर होता है, मतलब जीरो से लेकर कि इसमें भता है इसमें बच्चा क्या करता है अपने लक्ष के उम्र का बच्चा होता है इसमें प्रतिक आत्मात्मक बिचार करने लगता है यह थात में चालू आप्रेशनल जिसे कहेंगे तो 7 वर्स से 11 वर्स का बच्चा होता है और तार्किक बिचार इसमें करने लगता है और अपचारिक जो अपचारिक में क्या होता है कि कि सोरा में व हालांकी किसी भी चरण को छोड़ा नहीं जा सकता है फिर भी बच्च के जो बच्चा है उसके चरणों में प्रगती करने की दर में ब्यक्तिगत अंतर होता है और कुछ ब्यक्तिबाद के चरणों को कभी भी प्राप्त नहीं कर पाते हैं प्याजे ने दावा नहीं किया कि एक विशेश अवस्था और एक निश्चित उम्र में पहुँच गई थी हालांकी चरडों के विश्टरण में अक्सर उसे उम्र का संकेत सामिल होता है जिस पर जो है अवसत बच्चा प्रतेग चरण तक पहुँचेगा अब देखेंगे सेंसर मोटर जो होता है चरण पहला इस्टेप बच्चा जर्म से लेके दो वर्स तक इसमें रहता है तो इसमें हम बताते हैं कि क्या होता है पहला चरण सेंसरी मोटर चरण है जिसके जो है दवरान आप पेपर में इस चितर में देख सकते हैं बच्चे का चि केंद्रित करता है आप बच्चे को देखने हैं एवाला खिलावना दे करके उससे जो है संजो रहा है इसकी विशेष्टा क्या है तो बता दे कि मुख्य विशेष्टा इसकी है विकासात्मक परिवर्तन है सिसु दुनिया के बारे में अपने ग्यानिंद्रियों और अपने का विक्सित होती है जिसमें सामील है वस्तु अस्थाईतु पहले चरण में बच्चे को देख रहे हैं इस वस्तु है जो इसे अस्थाईतु कर रहा है एक पे एक पे तहे लगा करके रखना वे समानिता प्रतिकात्मक कारी के उद्रों से संबंदित है जो कि मांसिक रूप से दुनिया का प्रतिनितित्तो करने की छमता है लगभग आठ महीने में सीशु वस्तु के जो है स्थाईतु को समझने लग जाएगा और यह की वे तब भी मौजूद रहेगी भले ही वे उन्हें देख न सके और जब वे गायव हो जाएगी तो सीशु उन्हें खोजेगा ठी च्रुद की शुरुवात की दवरान सीशु बरतमान में रहता है और इसकी जो है सम्रित्ति में भी तक दुनिया की कोई भी मानसिक जो है तस्बीर जो है संग्राहित नहीं है इसलिए इसे वस्तो उस्थाईतु की भावना नहीं है अगला देखेंगे कि यदि यह किसी भी चीज को नहीं देख सकता है जो कि इसका अस्तित्व नहीं होता है यही कारण है कि सीसु को देखते समय उससे कोई खिलवना छिपा सकते हैं लेकिन एक बार जब वह वस्तु द्रिष्टी से ओजल हो जाय तो वह उसे नहीं खोजेगा अब इस चरण के दवरान जो है मुख्यो जो है मानसिक प्रतिनिधित्व यानि की एक स्कीमा बनाने की जो चमता की अश्यक्ता होती है तो बताते हैं कि इस चरण के अंत में समाने प्रतिकात्म कार्य दिखाई देने लगते हैं जहां पर बच्चे अपने जो है खेल में दिखाते हैं कि वे वस्तु का उप्योग खड़े होने के लिए कर सकते हैं और भासा प्रकट होने लगती है क्योंकि उन्हें ऐसास होता है कि सब्दों का उप्योग वश्तूं और भावनाओं को दर्शाने के लिए किया जा सकता है तो बच्चा दुनिया के बारे में जो भी जानकारी जानता है उसे संग्राहित करने और उसे याद करने और उसे लेबल करने में सक्षम होना शुरू कर देता है अब व्यक्तिकत मद्भेत की बात करें तो यहाँ पे सांस्कृतिक प्रथाएं हैं लिंग मान दंड हैं तो इसके बारे में जाने कुछ संस्कृतियों में सिसु के पूरे दिन उनकी मां की पीट पर ले जाया जाता है और वह क्या करता है कि निरंतर जो है सारीरिक संपर्क और विविद योज उत्तेजनाएं इस बात को प्रभावित कर सकती है कि बच्चा अपने पर्यावरण और वस्तुअस्थाईतु की भावना को समझ कैसे समझता है और लिंग मान दंड की बात करें त अब एक छाओं के जो है एक सिकेंड तो इस पर देखेंगे लड़के के लड़के को अधिक जो है अधिक कारे या एक्षन फीगर दिया जा सके जबकि यह लड़की को गुडिया रसुई सेट दिये जा सके प्रारंभिक अंतक्रियां और संबेदी अनवेशोडों को प्रभ पहले इस्टेप की बात कर रहे हैं पहला इस्टेप आपने पढ़ा कि य Neden का है तो पेहले इस्टेप में आपका सेंस्री मुटर चरन है जिसमें अगर लड़की तो उसको कीचन से रिलेटेट खिलवने उसको दिया जा और लड़का है तो उसे जैसे जेंडर टाइप अलग के तरह से हिसाफ से उसे दिया जाना ही उस हिसाफ से उसको खिलवने दिया जाना तो अन्वेशर को प्रभावित कर सकता है अब संग्याना अत्मक विकास का जो है स अब हम बताने वाले हैं प्री ऑप्रेशनल चरण इसमें बच्चा दो साल से चाल का होता है तो उसके अंदर कौन-कौन सा विकास होता है कैसी थिंकिंग होती है सब चीज के बारें बताइगे प्याजे के बहुतिक विकास का दूसरा चरण जो है अप्रेशनल चरण है यह दो से साथ वर्स के बीच का होता है और इस चरण की सुरुवात में बच्चा जो है संचालन का उप्योग नहीं करता है इसलिए सोच तार्किक तर्क के वज़े जो है चीजों को प्रकट होने के त उपस्तिती बदलने पर भी मात्रा वही रती है इसके अलावा बच्चा अहंकारी होता है वह मानता है कि दूसरे लोग दुनिया को वैसे ही देखते हैं जैसे वह देखता है और यह तिन परवतों के अध्यन में जो है दिखाया गया है अब देखेंगे जैसे जैसे प्री अ इसमें अहम केंद्रियता कम हो जाती है, बच्चे अपने खेल में दूसरे बच्चे को भागीदारी का आनंद लेना शुरू कर देता है, और आए दिखावा, इसमें आप चित्र के मादिम से देख सकते हैं कि अधिक महत्पुड है, इस चित्र में आप देखेंगे बच्चा A, B, C, D का लर्न कर रहा है, 1, 2, 3, प्लस भी कर ले रहा है, तो एज के इसाथ से आप देख रहे हैं, अब आगे बढ़ रहा है, तो बच्चे अक्सर ऐसे लोग होने का दिखावा करते हैं, जो कि जो है नहीं, ठीक उदारण के लिए सुपर हीरो, पुलिस कर्मी और इस के साथ जो है निभा सकते हैं, जो वास्त्विक जीवन की वस्तूं का प्रतीक है, बच्चे एक काल्पनिक साथी का विश्कार भी कर शकता है, अब मुखे विशेस्ता इसकी क्या है, विकासात्मक परिवर्तन छोटे बच्चे और छोटे बच्चे भासा और लेंग्वेज म दवरान जो है छोटे बच्चे प्रतिकात्मक रूप से चीजों के बारे में सोच सकते हैं, यह किसी एक चीज जैसे की सब्द या वस्तु को अपने अलामा किसी अन्य चीज के लिए खड़ा करने की छमता है, एक बच्चे की सोच इस पर हावी होती है कि दुनिया कैसे चार करने में शक्षम नहीं है, इसके आलामा बच्चे को कक्षा में सामिल होने में कठनाई होती है और यह वस्तु को वर्गी कृत कर सकता है, लेकिन वस्तु को उप समुहूं में सामिल नहीं कर सकता, जिसमें आप समझ सकते हैं कि वस्तु को एक साथ दो दो से अधिक स्रे जीववाद का प्रदर्शन भी करते हैं और यह बच्चे की यह सोचने की प्रब्रिती है कि निर्जीव वस्त्वें जैसे खिलवने में एक व्यक्ति की तरह जीवन और भावनाएं होती है। दो साल का बच्चों ने अपने विचारों को भावतिक दुनिया से अलग करने की दिशा में कुछ प्रगति की है। हालांकी अभी तक जो है बाद के चरडों की तार की परिशालन और विचार विसेस्ताएं विक्सित नहीं हुई है। सोच अभी भी सहज है। इस्थितियों के बारे में ब्यक्तिकत परख निर्ड़े और आधारी। अहम केंद्रित दुनिया के बारे में बच्चे के अपने द्रिश्टिकोर पर केंद्रित करना। ब्यक्तिकत मतभेद की बात करें तो सांस्कृतिक कहानी सुनाना। विभी संस्कृतियों में जो है अनोखी कहानिया, मिथक और लोक कथाएं हैं। और विबित प्रिष्ट भूमी के जो है बच्चे अपने सांस्कृतिक अख्यानों के आधार पे प्रतिकात्मत तक्तों को अलग-अलग धंग से समझ और ब्याख्या कर सकते हैं नस्ल और प्रतिनिधित्व एक बच्चे की नस्ली पहचान इस बात को प्रभावित कर सकती है कि वे कैसे दिखावा करते हैं उदारण के लिए मेडिया और खिलावनों में बिवित्प्रतिनिधित्व की कमि के कारण रंगीन बच्चे ऐसे परिद्रिश्यों को फिर से जो है बनाने के लिए प्रेरित हो सकते हैं जो कि उनके लिए जो है क्या बनता है अनभव के लिए जो है आप देख सकते हैं प्रिष्टि भूमी को प्रतिविंबित नहीं करते हैं अगला दोस्तों हमारा है तीसरा इस्टेप है ठोस परी चालन चरण साथ से ग्यारव वर्स है तीसरा हमारा इस्टेप फोस परिचालन चरण की सुरुवात बच्चा जो है संचालन तारकिक नियमों का एक सेट का उपयोग कर सकता है तारकिक में मात्रा को संरक्षित कर सके और यह मैसूस कर सके की लोग दुनिया को एक अलग तरीके से देखते हैं बिकेंद्री करण का नाम इसमें आता है समावेशन कार्यों में जो है सुधार प्रदर्शित कर सकते हैं बच्चे को अभी भी अमूर्त सोच में कठिनाई होती है पच्चा देख रहा है क्या देख रहे हैं चीतर के माध्यम से क्या करने कोशिस कर रहा है मुख्य विशेष्टा इसकी बिक्सित परिवर्तन है विकासात्मक परिवर्तन इस चरण के दवरान बच्चे को ठोस घटनाओं के बारे में तारकिक रूप से सोचना सुरू करते हैं बच्चे सनरक्षण की अउधारडा को समझने लगते हैं और यह समझना की हालांकी चीजे दिखाने में बदल सकती है और कुछ लोग वही करते हैं इस चरण के दवरान बच्चे मांसिक रूप से चीजों को उलट सकते हैं उधारण के लिए प्लास्टी सीन की एक गेंद को उसके मूल आकार में लटाते हुए चित्रित करें और इस चरण के जो है दवरान बच्चे भी कम अहंकारी हो जाते हैं और सोचना शुरू कर देते हैं कि दूसरे लोग कैसे सोचेंगे और महसूस करेंगे चरण को ठोस कहा जाता है क्योंकि बच्चे तारकिक रूप से अधिक जो है सफलता पुर्वक सोच सकता है यदि वे वास्तविक ठोस समागरी या उनके चित्रों में हेर फेर कर सकता है प्याजे ने ठोस अवस्था को बच्चे के संग्यानात्मक विकास में एक प्रमुख मोड माना क्योंकि तारकिक परिचालन विचार की सुरुवात का प्रतीक है इसका मतलब यह है कि बच्चा चीजों को अपने दिमाग में तारकिक रूप से काम कर सकता है और वास्तविक दुनिया में जो है चीजों को सारीरिक रूप से आजमाने की वज़े है बच्चे जो है संख्या उम्र 6 साल की हो द्रब्यमान उम्र 7 का हो और वजन उम्र 9 का हो और संरक्षित कर सके तो संरक्षड यह समझ है कि कोई भी चीज मात्रा में जो है वही रहती है भले ही उसका स्वरुप बदल जाए लेकिन परिचालनात्मक विचार यहां पर केवल तभी प्रभावी होता है जब बच्चे से उन शमाग्रियों के बारे में तर्क करने को कहा जाए तो भावतिक रूप से मौजूद है और इस अस्तर पर बच्चे अमूर्त या संकलपानिक समस्याओं के बारे में कारण पूछने पर गलतिया करने लगते हैं या घवरा जाता है ब्यक्तिकत मतभेत की बात करें तो सनरक्षण कारियों में जो है सांस्कृतिक संदर्म ऐसे में समाज में जहां पर संसाधन दुरलब है समागरी के सनरक्षण की बात करें तो उफ्योग पर सांस्कृती जोर के कारण बच्चे पहले ही सनरक्षन कौसल का प्रदसन कर सकते हैं। और शीखना का मतलब लिंग छमताओं के बारे में रूड वादीता जैसे लड़के गणीत में बहत्तर हैं। और वही प्रभावित कर सकता है कि बच्चे तारकिक समस्यां को कैसे देखते हैं। और जैसे ही कि सोर इस चरण में प्रिवेश करता है तो अमूर्थ तरीके से सोचने की छमता वस्तुम को अधिक परिस्कृत करके तरीके से संयोजित करने और वर्गिकृत करने की छमता और उच्चिक्रम तरक की छमता हासित करते हैं। तो बात करते हैं कि सोर जो है बेवस्थित रूप से सोच सकते हैं और क्या हो सकता है क्या है और इसके बारे में तर्क कर सकते हैं और हर कोई इस चरण को जो है प्राप्त नहीं करता है इससे कि उन्हें राजनिती राजनितिकता और विज्ञान कथा को समझने के साथ साथ जयनुमती मिलती है कि सोर अमूर्त विचारों से निपट सकते हैं उदाहारण के लिए वे चीजों को वास्तों में विभाजित किये विना विभाजन और विभिन्नी को समझ सकते हैं वुसी तरह से काल्पनिक समस्याओं को भी हल कर सकते हैं तो संचालन चीजों पर किया जाता है ऑफषारि परीचालन विचार कूरी तरह से सारी और धड़ात्म बाधायों में विति हैं और इस चरण के दवरान की सोर अमूर्त विचारों से निपट सकते हैं उदारण के लिए विभाजन और विभिन्य को समझने के लिए जो है केक काटने और मिठाई समझा करने के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है और विभिसिष्ट उदारणों से संदर में सोचे बिना तर्क के आधार परूप का जो है नुशरण कर सकते हैं कि सोर कई समभावित शमाधानों के साथ ही जो है कालपनिक समस्याओं से निपट सकते हैं उदारण के लिए यदि पूछा जाए कि यदि एक घंटे के समय में जो माप्त कर दिया जाय तो क्या होगा और वे कई संभावित परिडामों के बारे में अनुमान लगा सकते हैं लगभग 12 वर्ष की आयू के बच्चे किसी भी तार की जो है तर्क के रूप स्वरूप का जो है उसकी समागरी के लिए संतर में बिना सुरण अनुसरण कर सकते हैं और इस समय के दवरान लोगों में अमूर्थ अधारडा के बारे में जो है सोचने और परिकल्पनाओं का जो है तार की रूप से परिक्षण करने की छमता भी विक्सित होती है और यह चरण किसी भी समस्या का समान करने सामना करने के लिए जो है वैग्यानिक सोच के अमूर्थ सिधानतों और परिकल्पनाओं को जो है तैयार करने को देखता है अब इसमें भी बेक्ति गत जो है मतभेत की बात करे जातों संस्कृति और अमूर्थ सोच की बात संस्कृतियां विभीनि प्रकार की तारकिक और अमूर्थ सोच पर जोर देती है उदाहरण के के लिए एक मजबूत मौखिक परंपराग वाले समाजों में जटिल अख्यानों को धारन करने की छंता प्रमुख्यता से विक्सित हो सकती है लिंग और नैतिक्ता की बात करें तो नैतिक्ता और नैतिक्ता के बारे में चर्चा लिंग मानधंडों को प्रभावित हो सकती है उदाहारन के लिए कुछ संस्कृतियों में लड़कियों को समुदाइक समधिता में प्राथमिक्ता देने के लिए प्रुसाहिद किया जा सकता है जबकि लड़कों को अधिकारों को प्राथमिक्ता देने के लिए प्रुसाहिद किया जाता है अब फ्रेंट्स देखेंगे जिन प्याजे के सिधांत में कुछ मुख्य बाते हैं उसको ध्यान दे प्याजे के सिधांत सक्रिय भूमिका पर जोर देता है बच्चे अपने संग्यानातों विकास पर निभाते हैं प्याजे के अंसार देखेंगे बच्चे जानकारी की सक्रियता परियाब्त करता नहीं है इसके वज़े सक्री रूप से अपने परिवेश का पता लगाते हैं और उसके साथ बातचीत करते हैं तिसलिए कहा जाता एक बच्चे का वातावरण और परिवेश अच्छा होना चाह प्राथी सक्रिय जुडाव महतपूर क्योंकि यह उन्हें दीरे-दीरे दुनिया के बारे में अपनी समझ बनाने की अनुमती देता है। प्याजे ने सिद्धान्त कैसे विक्सित किया। तो प्याजे ने 1920 में दसक के बीनेट इंस्ट्रियूड में कारेरत थे। जहां पर उनका काम अंग्रेजी मुख्या परिछणों पर प्रश्णों के फ्यांस अंस्क्रण बिक्सित करना था। और तारकिक सोच की अवस्यक्ता वाले प्रश्णों को गलत उत्तरों के लिए बच्चों द्वारा दिये गए जो है कारडों से यह उस्सुख हो गए। उनका मानना था कि इन गलत उत्तरों से वायस्कों और बच्चों की सोच के बीच में महरपुड अंतर पता चलता है। अब देखेंगे प्याजे बच्चों की बुद्धी के बारे में नई धारणाएं प्रस्तूत की तो यहां पे आप देख सकते हैं क्लास में बच्चे की बुद्धी वैस्कों और मात्रा के वज़े गुर्वक्ता भीन्य होती है और इसका मतलब है कि बच्चे वैस्कों से अलग तरह से तर्क सोचते करते हैं और दुनिया को अलग तरह से देखते हैं। बच्चे सक्रिय रूप से जो है दुनिया के बारे में अपना ज्यान बढ देख बच्चे के जो है तर्क को समझने का सबसे अच्छा तरीका है कि चीजों को उनके दृष्ठी कोर से देखना तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत तरह है यह सारे चीज यह परिभासाय है कुछ है इसकीमा है, इसकीमा की बारे में भी देखेंगे क्योंकि थोड़ा से चर्चा हमने किया था और इसकीमा के पैकिंग और अपडेट में यहां देखेंगे इसके उदहारण है I hope अनकूलन की प्रक्रिया है दूसरे चोथे नमबर पे यहां पे आप देख सकते हैं बहुत ही आत्मसाथ करना होता है और आवास है उदहारण के लिए संचूलन है यह रहा तो दूसरे इस तरह से आपको एक लास अच्छा लगा होगा अच्छा लगा होगा तो कमेंट करना बहुत ही मेनत के बाद जो है वीडियों बनाई जाती है लाच में शॉर्ट में दिया गया है और यहीं से हम क्लास को इंड करते हैं उमीद करते हैं क्लास अच्छी लगी होगी थैंक्स पर वाचिंग गाड लेस यो शॉर्ट में एक बार स्क्रीन सॉर्ट मनना चाहेंगे तो मार सकते हैं सेंसर मोटर का ए देख लेंगे फिर इसके बाद प्री ऑपरेशनल का ठोस का इतना है फिर ओप्स जारिक का यहीं मुख्य चीज है सुच में याँ पर मुल्यांकन जो होता इविलेशन के बारे में जान लेंगे अलोजना भी दिया गया है अब देख सकते हैं अगर BAT, BTC, MET कर रहे हैं तो आपके लिए है ठीक है अलोजना भी पूछा जाता है तो आप अलोजना भी उनके बारे में कर सकते हैं तो पूरी आज की यह टॉपिक है तो दोस्तों हमारे चैनल लगातार बने रने के लिए तैदिल से सुक्रियादा करते हैं थैंक्स पर वाचिंग, गड़ ब्लेस यू क्लास आधे गंटे का हो चुका है